आज के मार्केट में एक ही जैसा प्रोडक्ट है, एक ही जैसे रेट है, लेने वाले भी एक ही तरह के हैं, बेचने वाले भी सब एक ही तरह के हैं। ऐसे मार्केट में सेल करना तो बहुत ज्यादा टफ हो गया। और चलो सेल तो हम फिर भी कर लें, ग्राहक आए तो सही, ग्राहक मेरी दुकान पे तो आए, ग्राहक मेरी फैक्ट्री पे तो आए, ग्राहक मेरे ऑफिस में तो आए, आएगा तो फिर भी बेचने की कोशिश करूंगा, आता ही नहीं है क्योंकि सब कुछ सेम ही तो है, सब कुछ एक जैसा है, यहां से नहीं तो वहीं से ले लेंगे। तो ऐसी दुनिया में, ऐसे मार्केट में, ऐसे बाजार में खुद को अलग से कैसे दिखाएं कि मैं सबसे अलग हूं, मैं सबसे यूनिक हूं। कैसा हम ऐसी चीज करें कि ग्राहक आपको ढूंढता हुआ है, इतनी बड़ी भीड़ में, इतने बड़े शोर में दुनिया आपको जाने पहचाने, उसे कहते हैं marketing. तो आज अपन इस वीडियो में कंप्लीट डिस्कस करेंगे कि भैया ये marketing होती क्या चीज है और ये जो बड़े ब्रांड है ये marketing कैसे करते हैं कि भैया 100 तरह का साबुन है, फिर भी कोई बड़ा ब्रांड अगर 101 तरह का साबुन लाएगा तो भी पूरी दुनिया जानने लग जाएगी। ये क्या तरीका है, ये क्या स्टाइल है, ये क्या स्ट्रेटजी है। तो इसको जानने के लिए देखते हैं आज की वीडियो। वीडियो की शुरुआत करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं, पहली बार ही वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और सभी जो लोग वीडियो देख रहे हैं सर, इसको अपने को वीडियो को लाइक करना है ताकि यूट्यूब बाबा को पता पड़े कि अपन इतना बढ़िया कन्वर्सेशन कर रहे हैं और ये कन्वर्सेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। तो मिनिमम 10,000 लाइक का टारगेट लेते हैं और उसी के साथ वीडियो की करते हैं शुरुआत। सबसे पहले अपन बात करते हैं आखिर marketing होती क्या है, what is marketing. Marketing का सीधा सा वन लाइनर मतलब ये है, अपने प्रोडक्ट के बारे में, कंपनी के बारे में और अपने यूनिक ऑफर के बारे में लोगों को बताना, अवेयर करना, ताकि उनका एक्साइटमेंट बढ़े और वो आपके पास पूछते हुए आए कि भैया हमको इसके बारे में और जानना है। सिंपल, इंटरेस्ट पैदा करना, अवेयरनेस देना, यही marketing का काम है। तो इस marketing को करना कैसे है, ये बड़े कॉर्पोरेट कैसे करते हैं और एक छोटा व्यापारी इसको करेगा कैसे। इसको करने के 5 स्टेप होते हैं जो अपन डिटेल में एक एक करके डिस्कस करेंगे। इसका सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है 5वां स्टेप, क्योंकि वो नहीं तो ये चारों स्टेप जीरो। तो आखिर क्या है 5वां स्टेप, शुरुआत करते हैं पहले स्टेप से। पहला स्टेप है अपनी target audience डिसाइड करना। सर एक चीज रूल पकड़ लो, आप अपना माल सभी व्यक्ति को, अपनी सर्विस सभी लोगों को नहीं दे सकते। हर प्रोडक्ट का, हर सर्विस का अपना एक अलग मार्केट होता है, हर प्रोडक्ट हर व्यक्ति नहीं लेता। आपको सबसे पहले डिसाइड करना है कि मेरा प्रोडक्ट किस प्रकार के लोग लेते हैं। मेरा प्रोडक्ट अमीर लोगों के लिए है कि गरीब लोगों के लिए, पढ़े लिखे लोगों के लिए है कि अनपढ़ लोगों के लिए, ग्रामीण लोगों के लिए, शहरों के लिए, लेडीज के लिए, जेंट्स के लिए। आपको पहले डिसाइड करना है कि मेरी परफेक्ट ऑडियंस है कौन सी। जब तक आपकी ऑडियंस नहीं पता होगी आप marketing कर ही नहीं पाओगे। तो सबसे पहले आप अपने कमेंट बॉक्स में भी मुझे डाल के बताइए कि आपकी target audience है क्या, किस प्रकार के ऐसे लोग हैं जिनको आप अपना माल बेचना चाहते हो। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है कि मैसेज। भैया marketing कर रहे हैं तो कोई मैसेज बाहर पहुंचाना ना, क्या मैसेज? अपनी प्रोडक्ट के बारे में क्या किसी को फर्क नहीं पड़ता, कंपनी के बारे में फर्क नहीं पड़ता, उनको फर्क पड़ता है क्या आपका प्रोडक्ट, क्या आपकी सर्विस उनका दुख, उनकी प्रॉब्लम, उनका पेन पॉइंट कवर करती है।
या उनकी कोई एक्सपेक्टेशन है वो पूरी करती है। जैसे नेस्ले ने जब मैगी लॉन्च की थी तो नेस्ले ने कहा कि भैया प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हैं, किसके लिए लॉन्च कर रहे हो और क्या मैसेज दें। तो उन्होंने कहा कि भैया, उन्होंने target audience कहा कि भैया घर की महिला है, हमारी target audience है, मैसेज क्या देना है। तो बोला उनका पेन पॉइंट क्या है कि बच्चे कहते हैं कुछ नया बनाओ, कुछ अलग बनाओ, कुछ टेस्टी बनाओ, तो क्या टेस्टी बनाए, टेस्टी क्या बनाए, ये पेन पॉइंट था। और दूसरी एक्सपेक्टेशन थी कि यार जो भी बने फटाफट बन जाए, ऐसा नहीं कि 1 घंटा रसोई में बैठा है तो जल्दी बन जाए। तो मैगी ने मैसेज क्या दिया कि भैया टेस्टी है और 2 ही मिनट में बनता है, प्रोडक्ट हिट। अब तीसरा स्टेप आता है, हमने पहले स्टेप में कहा कि भैया किसको बेचेंगे पता चल गया, क्या कहेंगे पता चल गया। तीसरा स्टेप है कहाँ कहेंगे, मेथड क्या है। आपको मार्केटिंग, देखो कोई ऐसा बिजनेस है जो ऑफलाइन मार्केटिंग, मेरी मेडिकल की दुकान है यार, 2-3 किलोमीटर के लोग ही तो लेंगे, मुझे ऑफलाइन मार्केटिंग करनी है, ऑनलाइन में मेरे लिए क्या है। और मेरा ऐसा प्रोडक्ट है जो पूरे इंडिया में बिक सकता है, तो मैं ऑफलाइन मार्केटिंग से क्या लूंगा, मुझे तो ऑनलाइन मार्केटिंग करनी पड़ेगी। मुझे मेरी target audience ऐसी है कि ग्रामीण क्षेत्र में है तो मैं तो गांव में कोई अखबार चलता होगा तो वो दूंगा, और शहरी क्षेत्र में है, प्रीमियम ऑडियंस है, मैं इंग्लिश न्यूज़पेपर में ऐड दूंगा। तो मैं इंग्लिश में दूं, मैं हिंदी में दूं, मैं पंजाबी में दूं, मराठी में दूं, ये डिपेंड करता है कि मेरी target audience कैसी है। तो हमको ये डिसाइड करना है मेथड क्या, ऑनलाइन या ऑफलाइन, अखबार तो कौन सा, रेडियो एफएम तो कौन सा, मेथड तो कौन सा। चौथा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जहां पे एसएमई चूक जाती है और बड़े कॉर्पोरेट नहीं चूकते, वो क्या है, रिव्यू। आपने क्या एक बार रेडियो में ऐड दे दिया, चल तो रहा है, अखबार में दे दिया चल तो रहा है, ऐसा कर दिया चल तो रहा है, पंपलेट सबसे चल तो रहा है, चलता कुछ भी नहीं है। मार्केटिंग में जो भी आपने एक एक्टिविटी की, बैठ के उसका एनालिसिस करो कि यहाँ पे 10,000 रुपये लगाया, रिजल्ट आया कि नहीं, ये वाला ऐड चलाया इसका रिजल्ट आया कि नहीं, इस वाली ऑडियंस को ये चीज बेच रहा हूँ पसंद आ रही है कि नहीं। मार्केटिंग को अपने रिव्यू करते रहो कि वो सही रिजल्ट दे रही है कि नहीं। अगर 10 रुपए लगाए और रिजल्ट अच्छा आया, 20 लगा दो, 20 लगा रिजल्ट अच्छा आया, 40 लगा दो, रिजल्ट नहीं आया तो चेंज करो, या तो ऑडियंस बदलो, या प्रोडक्ट बदलो, या मैसेज बदलो, मेथड बदलो। इसको रिव्यू करते रहो। रिव्यू करते रहोगे तो फाइनली आपके 1 रुपया जो मार्केटिंग में लगेगा वो 5 रुपए की इनकम देगा। रिव्यू नहीं करोगे वो 1 रुपए के 20 पैसे रह जाएंगे। एंड लास्ट में वो पॉइंट है जिसका सबको इंतजार था कि सर कौन सा ऐसा 500 पॉइंट है, नहीं किया तो सब बर्बाद हो जाएगा, वो है सर बी कंसिस्टेंट। मार्केटिंग का बेसिक रूल है 365 दिन होनी चाहिए। मार्केटिंग अगर आपने चारों पॉइंट अच्छे किए, राहुल जी मैंने target audience देख ली, मेथड देख लिया, मैसेज देख लिया, यहाँ पे कर दिया, वो कर दिया, कब किया, बोले 1 महीना किया था, दिवाली के टाइम पे करता हूँ, तो दिवाली में रिजल्ट मिल जाएगा, 11 महीने ठन ठन गोपाल, दुनिया भूल जाएगी, ये सारी क्रिएटिविटी धरी रह जाएगी। तो कुल मिला के जो भी मार्केटिंग का कैंपेन है कंसिस्टेंट। आप कहते हो सर जी मेरा बजट नहीं है, 10,000 का बजट है तो 500 रुपये हर महीना कर लो भाई साहब, लेकिन जो एक बार स्टार्ट कर दिया वो लंबे समय तक रहना चाहिए। कुछ ना कुछ बदलते रहो, चीजें बदलते रहो, करते रहो, पर कुछ ना कुछ 365 दिन चलते ही रहना चाहिए, क्योंकि आपने मार्केटिंग बंद की लोग भूल जाएंगे।
तो ये थी पूरी कंप्लीट मार्केटिंग की प्रोसेस। तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताते रहिए कि आपकी target audience कौन सी है, उनका पेन कौन सा है, आपने रिव्यू करके क्या देखा, आप कौन सा मेथड काम में ले रहे हैं, आप कंसिस्टेंट हैं कि नहीं है। और भी मार्केटिंग रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो कर दीजिए सर, 10,000 लाइक का टारगेट है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अगली वीडियो किस टॉपिक पे बनानी है बताओ मुझे कमेंट बॉक्स में, आपके लिए लेके आता हूँ वीडियो। धन्यवाद, जय हिंद।